किस तरह के डिसिजन्स यहां पर हुए आने वाले समय में किस तरह की दिशा होगी कैसे दिखते हैं सबसे महत्मूर था जोन वन में जो मद्य शेत रहे इसमें खिर्ची दुकानों को निर्णे था सभी इमत में थे कि इनको और इवन पर खुलना चाहिए उस पर निर्णे वाला था वो भी जो ट्रांसपोर्ट वाला ओफिसें और इवन पर खुल सकेंगे और ट्रांसपोर्ट कर सकेंगे जोन दो लगभग पूरा खुलेगा उसमें केवल मॉल्स और रेस्पोरेंट्स और जो यह जिम में अभी इसके लिए थोड़ा कुछ और कमिटी बनी है चर् पूरा खुल चुका है वो वाला भी उसमें को इशू नहीं है रेत के रेत गिट्टी और इसके जो व्यापारी है अपने मुरम के इनको रात में 11 से 5 तक के अनमती देंगे इसके लावा जो छोटे चाय और नाश्ते वाले जो लोग है इनका भी रोजगार रहता है उनको भ बाद भी बंद करना होगा और मुख तोर पर इसी तरह से भी सराफे की रात के उसमें और चपन की भीड़ के खटी होती है इसको दो के संबंद में भी कोई चर्चा नहीं हुई है पर चपन में जो अन्य दुकाने हैं जिसमें की खुलोना बेचने वाले इस सब खुल दिखा जाएं जिसमें मौल सोगे रहा है शको लिकर कुछ वर बंदिर के बारे में चर्चा हुई थी जो समिती ने जो अधर्मकूरों को बैठक ली थी इसमें जो चर्चा हुथी हमने समिती को बतलाया था कि सभी इसमें एक मत्ति एक थे की अभी थोड़ा इसको होड़ प भी बनाई है, इनको एक उप समीती है, उसमें बला करके चर्चा की जाएगी उसमें, बाकी तो एक रेस्टोरेंट्स के लिए बला के सोपी के बारब चर्चा की जाएगी, तो इनको फोल्ड किया गया कुछ चीजों को भी.